आजमगढ़ जनपद के निजामाबाद थाना क्षेत्र के फरिहा रेलवे स्टेशन से पश्चिम आउटर सिग्नल के समीप भीटे पर आज शनिवार को भोर में बासठ वर्षीय अधेड़ का शव संदिग्ध परिस्थितियों में पेड़ से घुटने के बल लटका हुआ मिला। वहीं कुछ दूरी पर रेलवे ट्रैक पर एक अन्य व्यक्ति बेहोशी की हालत में पाया गया। घटना को लेकर इस बात की चर्चा जोरों पर है कि हत्या करने के बाद आत्महत्या का रूप देने के लिए शव को पेड़ से लटकाया गया है। मृतक दिल्ली में रहकर दर्जी का काम करता था। जानकारी के अनुसार तिलकधारी उम्र बासठ वर्ष, पुत्र बद्री निवासी ग्राम मारूफपुर निजामाबाद का शव शनिवार की भोर में फरिहा रेलवे स्टेशन से पश्चिम आउटर सिग्नल के समीप भीटे पर घुटने के बल पेड़ से लटका हुआ पाया गया। वहीं कुछ दूरी पर रेलवे ट्रैक पर कैलाश पुत्र सहदेव बेहोशी हालत में मिला। स्थानीय लोगों के अनुसार बीती रात मृतक और कैलाश एक साथ रेलवे ट्रैक के आसपास दिखाई दिए। दोनों लोगों का पैंट शर्ट एक ही कलर का है। मृतक की हत्या कर उसे फांसी का रूप दिया गया है। कैलाश को होश आने पर ही स्पष्ट होगा कि मृतक की मौत कब और कैसे किस हालत में हुई है। घटना की सूचना मिलते ही फरिहा चौक इंचार्ज प्रमोद कुमार सिंह, थानाध्यक्ष सच्चिदानंद यादव अपने हमराहियों के साथ मौके पर पहुंचे। पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज दिया है। बताते चले कि छह जून की रात बारह बजे के आसपास छोटे भाई अरविंद और मृतक तिलकधारी से किसी बात को लेकर विवाद हुआ। छोटे भाई ने नशे की हालत में तिलकधारी को मारा पीटा और मृतक तभी से घर से निकल गया था। मृतक के पास चार पुत्र और चारों अलग अलग शहरों में रहकर कमाते हैं, जबकि छोटा लड़का उनके साथ दिल्ली में ही रहकर सिलाई का कार्य करता था।
क्या नाम है आपका?
शिवलाल, मारूपुर हाजीपुर।
गांव? ये जो आज बॉडी मिली है, इनको पहचाने हैं आप?
हाँ सर, पिताजी हैं।
कौन है? क्या हो गया था, कैसे ये हुआ?
छोटे भाई से थोड़ा सा मतलब नोक झोंक हुआ था उसी में अपने रात में भाग गए हैं
हम्म तेज बोला। कब से रात में गायब हैं?
ग्यारह बारह बजे के बीच में,
किस दिन?
परसों सात छः तारीख को।
छः तारीख। फिर इनसे बात उत कुछ हुई, कुछ बताएं क्या चीज़ को लेकर?
हाँ, बात हुई है, मतलब सात तारीख को नौ बजे दस सवा दस बजे तक बात हुई है, उसके बाद नहीं हुई है।
हम्म हम्म तो क्या उस समय बात हुई तो क्या कहें?
मतलब बात हुई कि मतलब मतलब मैं पूछ रहा था कि कहाँ हो बता दो, मैं मैं लेने आ रहा हूँ।
हम्म
तो बोले नहीं मैं नहीं बताऊँगा, मेरा मोबाइल स्विच ऑफ होने वाला है।
हम्म
उसके बाद बात भी नहीं हो पाई है।
हम्म जैसे ये बॉडी यहाँ मिली है आपके पिताजी, क्या लग रहा है आपको? क्या?
मैं कैसे को बताऊँ
हम्म जैसे किस चीज़ को लेकर मतलब घर से निकले थे, क्यों निकले थे घर से, क्या कारण था घर से निकलने का इनका?
अब कारण, अब वो भाई के मतलब उससे वो सामने आएगा तब ना पता चलेगा।
हम्म क्या भाई से कुछ विवाद विवाद हुआ था क्या?
छोटा भाई है वही। हाँ, वो बोला ना छोटे भाई से हुआ था विवाह।
क्या क्या चीज़ को लेकर हुआ था?
कोई वैसे टॉपिक अब वो लोग बताए भी नहीं है ना क्लियर। मैं क्योंकि मैं भी नेते में गया था, शादी में गया था, तो शादी में गया था तो वहाँ से मतलब कि ये ये भी गए थे, मतलब ससुराल में थी शादी, तो वो भी गए थे।
हम्म हम्म हम्म
सुबह सवा दस बजे वहाँ से निकले हैं छः तारीख को ही, और उसके बाद आए हैं तो उस दिन रात में ये रात में ये भी आया है, रात में ये सब घटना हुई है।
हम्म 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 अच्छा, कितने भाई कितनी बहन आप लोग हैं?
चार भाई हैं, बहन नहीं है।
चार भाई आप लोग, सबसे बड़े आप हैं?
हाँ।
C I B India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।